Hello everyone, I welcome you in this video. आज हम लोग बात करेंगे motion along a straight line. Okay, और ये टॉपिक है कौन सा चैप्टर का, तो चैप्टर अपना है सिक्स Motion and Time। और इस चैप्टर पर ये दूसरा वीडियो है, इसके पहले एक फर्स्ट वीडियो भी था अपना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करेंगे, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में, और अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और दूसरों के साथ शेयर भी कीजिए। तो सिंपल हम देखेंगे Motion along a straight line। तो स्ट्रेट लाइन मीन्स क्या हो रहा है ना, स्ट्रेट लाइन मीन्स हो रहा है एक सीधी रेखा हो। ओके, स्ट्रेट लाइन, ओके, हिंदी में हम कह सकते हैं सीधी रेखा। तो कोई भी बॉडी अगर स्ट्रेट पाथ पे मोशन में रहता है यानी मूव करता है, तो उसके जो मोशन है उसको हम क्या कहेंगे, motion along a straight path. Okay, हम कुछ एग्जाम्पल्स के तौर पे बात कर लें, आइए एक एक करके हम देखें कि क्या एग्जाम्पल्स हो सकते हैं हमारे स्ट्रेट लाइन मोशन के। Motion along a straight line की हम बात कर रहे हैं तो हमको रेक्टिलिनियर मोशन के बारे में भी जानना पड़ेगा। ओके, तो रेक्टिलिनियर मोशन और लीनियर मोशन दोनों एक ही होते हैं। हाँ, तो motion of a body along a straight path, अगर कोई भी बॉडी स्ट्रेट पाथ पे मूव कर रहा हो तो उसके मोशन को हम लोग क्या कहते हैं, रेक्टिलिनियर मोशन कहते हैं। ओके, और इसके एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास, देखिए motion of a train on a straight track. हाँ, ट्रेन अगर स्ट्रेट ट्रैक पे मूव कर रहा है तो हम क्या कहेंगे ना कि उसका मोशन क्या है, स्ट्रेट मोशन यानी रेक्टिलिनियर मोशन है। Motion of an apple falling from a tree, हाँ, कोई भी किसी भी ट्री से अगर या फिर कोई हाइट से आप किसी स्टोन को गिराते हैं सिंपली, ओके, ये मान लीजिए कि स्टोन है, आप इसको किसी एक हाइट पे जाके रिलीज कर देते हैं, तो ये आपका क्या होगा ना, एक स्ट्रेट पाथ पे नीचे आएगा और अर्थ से टकराएगा, तो ये भी आपका क्या होगा, एक रेक्टिलिनियर मोशन होगा। फिर स्ट्रेट मार्च पास्ट, हाँ, ऑफ सोल्जर्स इन ये पैरेड, पैरेड में जब सोल्जर्स मार्च कर पास करते हैं तो भी अपना एक स्ट्रेट पाथ मोशन होता है। अब हम बात कर लें describing straight line motion. Okay, ये देखिए अपना यहाँ पे बताया गया डिस्क्राइबिंग स्ट्रेट लाइन मोशन। चलिए इसको हम समझ लें। मोशन डिस्क्राइब करना अगर स्ट्रेट लाइन में, ओके, किसी भी बॉडी का मोशन अगर डिस्क्राइब करना है हमको स्ट्रेट पाथ में, तो हमको क्या की आवश्यक, क्या चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी, तो we need to specify it the position, position specify करना पड़ेगा। हम्म, कहाँ पे क्या पोजीशन हो रहा है समय के accordingly. Okay, position of an object at different times, अलग अलग समय पे उसका पोजीशन क्या है उसको हमको स्पेसिफाई करना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा कि पोजीशन कहाँ पे है।
समय जैसे बदल रहा है उसके अनुसार। To describe its motion along a straight path, straight path पे या कहीं भी अगर Motion हमको डिस्क्राइब करना है, Motion को रिप्रेजेंट करना है, तो हमको ना स्पेसिफाई करना पड़ेगा उस बॉडी का पोजीशन को। ओके, किसके रिस्पेक्ट में, तो with respect to time. Time के अकॉर्डिंगली उसका पोजीशन कैसे चेंज कर रहा है हमको ये दिखाना पड़ेगा। स्पेसिफाई करना मीन्स दिखाना, तो दिखाना पड़ेगा। ओके, तभी हम, अ, डिस्क्राइब कर पाएंगे Motion को किसी भी ऑब्जेक्ट का। तो इसके लिए मैं एक यहाँ पे डायग्राम बना लेता हूँ जो बुक में है अपना कारों का डायग्राम। ओके, आप देखिए, तो इस डायग्राम में हम देख पा रहे हैं ना कि कार के डिफरेंट पोजीशन को दिखाया गया है अलग-अलग समय पर। ओके, तो जब टाइम स्टार्ट नहीं हुआ यानी कि जीरो है, ओके, उस समय इसका पोजीशन क्या है, ओ पर, ये अपना ओ है। ओके, और जब टेन मिनट्स पास हो जाता है, हाँ, आफ्टर टेन मिनट, आ, इसका पोजीशन क्या हो जाता है, ए पर, और फिर टेन मिनट पास होता है, फिर पोजीशन कहाँ होता है, बी पर, और फिर इस तरह से पोजीशन सी पर पहुंचता है तीस मिनट के बाद। ओके, तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं ना कि डिफरेंट डिफरेंट समय में पोजीशन क्या है कार का चेंज हो रहा है। तो हम बात करें ड्यूरिंग, हाँ, during first ten minute, during first ten minute की बात करें तो क्या पोजीशन में चेंज हुआ, ए टू ओ। ओके, ये हो गया ओ, ये देखिए ओ से कहाँ तक पहुँच गया है, ए तक पहुँच गया है कार। ओके, तो ओ ए कितना डिस्टेंस को ट्रैवल किया है यहाँ से देखिए आपका ये सिक्सटी मीटर है। कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, सिक्सटी मीटर। ओके, ये डिस्टेंस हो गया मेरा during first, during first, आ, ten minute. फिर हम दूसरे इंटरवल की बात करें, ओके, दूसरे इंटरवल की बात करें, फिर से टेन मिनट की बात करें तो ड्यूरिंग, ड्यूरिंग सेकेंड टेन मिनट, तो हम दूसरे बार बात करते हैं सेकेंड टेन मिनट की, तो इसमें पोजीशन में क्या चेंज हो रहा है, ए से बी की ओर गया है। तो यहाँ पे डिस्टेंस क्या ट्रेवल करता है, यहाँ पे ये डिस्टेंस ट्रेवल करता है ए बी, और ये डिस्टेंस क्या है अपना, तो एट्टी माइनस सिक्सटी, हाँ, एट्टी मीटर माइनस सिक्सटी मीटर, तो ये हो रहा है अपना ट्वेंटी मीटर। तो हम लोगों ने क्या यहाँ पे देखा कि फर्स्ट समय में, फर्स्ट, अ, टेन मिनट के इंटरवल में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है, सिक्सटी मीटर का, और वहीं दूसरे टेन मिनट के इंटरवल में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है, ट्वेंटी मीटर का। तो इससे क्या हम जान पा रहे हैं कि पहले इसका speed क्या था, फास्ट था, है ना, फर्स्ट इंटरवल में speed क्या था, फास्ट, और वहीं दूसरे इंटरवल में जो टेन मिनट का ड्यूरेशन था उसमें इसका speed क्या हो गया, स्लो हो गया। ओके, इसको हम दूसरे वर्ड में भी कह सकते हैं, क्या कहेंगे, therefore we can say that, हाँ, अ, We can say that car speeded up, car speeded up, हाँ, we can say that car speeded up in time interval 0 to 10 minutes. देखिए 0 टू 10 मिनट में ये फास्ट मूव कर रहा था, क्यों? क्योंकि ये 10 मिनट में ही ये 60 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर ले रहा है। ओके, और आपका ये अगले ही 10 मिनट में, हाँ, slow down, we can say that, हाँ, the speed of car slow down in the time interval 10 to 20 minute, 10 to 20 minute. Okay, और इस तरह से हम कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। क्या we thus realize that, realize that the change in the position of an object, किसी भी ऑब्जेक्ट के पोजीशन में जो चेंज हो रहा है, okay, change in the position of an object help us to decide how fast और स्लो इट्स मोशन इज। हाँ, हाउ फास्ट, कितना फास्ट वो मूव कर रहा है या फिर कितना स्लो मूव कर रहा है, हाँ, ये डिस्क्राइब करेंगे पोजीशन चेंज के अकॉर्डिंग। जितना आप देखिए यहाँ पे पोजीशन में ज़्यादा चेंज हुआ था तो इसका speed फास्ट था, और फिर यहाँ पे कार का पोजीशन थोड़ा कम, कम चेंज किया है, हाँ, 20 मीटर्स का ये मूवमेंट हुआ है, तो यहाँ पे स्लो हो गया। क्यों? क्योंकि टाइम ड्यूरेशन सेम था। यहाँ आपका 10 मिनट में ही 60 मीटर मूव किया और यहाँ भी 10 मिनट में ही ये 20 मीटर मूव किया, मीन्स पोजीशन चेंज हो रहा है और टाइम के अकॉर्डिंगली। तो हम लोगों ने क्या डिसाइड कर लिया आ, कि describing straight line motion we need हाँ to specify position of an object at different times, अलग अलग टाइम इंटरवल पे क्या उसका पोजीशन है उसको हम स्पेसिफाई करेंगे, तभी हम बात कर सकते हैं कि उसका मोशन फास्ट है कि स्लो है। ओके, अब इस तरह से हम एक और नए टॉपिक पर पहुंच जाएंगे अपना, जो कि अपना speed. ओके, तो आइए हम speed के बारे में बात कर लें। Speed is a measure of how fast an object is moving. Means कोई भी ऑब्जेक्ट कितना फास्ट मूव कर रहा है हम उसको मेजर कर सकते हैं किसके हेल्प से, speed के हेल्प से। Okay, therefore we thus regard speed as indicator. Indicator ये क्या है, इंडिकेट कर रहा है। ओके, इंडिकेटर क्या इंडिकेट कर रहा है, of the rate of a given motion. Okay, कि मोशन को इंडिकेट कर रहा है कि कितना फास्ट है वो। ओके, हाँ, उसके रेट को इंडिकेट कर रहा है, रेट और रैपिडिटी। रैपिडिटी मीन्स कितने speed से मोशन मूव कर रहा है, तो ये speed हमको बताएगा। और हम इसको अगर डिफाइन करना चाहें ना तो हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं वो भी हम ज़रा बात कर लें कि इसका डेफिनेशन क्या होगा। ओके, तो हम डिफाइन कर सकते हैं speed चूँकि मेजर है मोशन का, तो कितना डिस्टेंस ट्रैवल करता है और कितना टाइम लगता है, उसके अकॉर्डिंग हम काउंट कर लेंगे। मीन्स हमको डिस्टेंस यहाँ पे देखना पड़ेगा कि कोई ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है और उसको कितना टाइम लग रहा है। ओके, तो इन दोनों के हेल्प से हम उसके Motion को कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी speed को जान सकते हैं। जैसे अभी हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे जो कार है ना, ये 60 मीटर ट्रैवल करता है 10 सेकेंड में, 10 मिनट में, और आपका अगले ही 10 मिनट में वो 20 मीटर डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है। तो speed हम कैसे निकालेंगे? यहाँ पे speed ज़्यादा है, यहाँ पे speed कम है। ओके, तो हम डिवाइड कर देंगे कि कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है और कितना टाइम लगा है। अगर हम उसका रेशियो ले लें, उसको हम डिवाइड कर दें, तो जो मेरा क्वांटिटी आएगा वही मेरा speed कहलाएगा। तो हम इसको डिफाइन कर सकते हैं, distance travelled per unit time by an object is called speed of that object. मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट एक दिए हुए टाइम इंटरवल में कितना डिस्टेंस ट्रैवल करता है उसको हम डिवाइड कर देंगे तो वो क्या जो निकलेगा उसका speed निकल जाएगा। तो हम speed का हम फॉर्मूला यहाँ पे हमको आ जाएगा, speed का फॉर्मूला आ जाएगा मेरे पास डिस्टेंस, ओके, क्या डिस्टेंस ट्रैवल करता है, हम्म, डिस्टेंस ट्रैवल्ड और divide by time taken, divide by time taken. तो ये हमारा speed का आ गया मेरा फॉर्मूला। और हम यहाँ से इसके यूनिट को भी जान सकते हैं। अगर हमको इसका यूनिट जानना है किसका, speed का, तो हम क्या करेंगे ना, देखिए डिस्टेंस को हम किससे मेजर करते हैं, मीटर में मेजर करते हैं। ओके, और मेरा ये टाइम को हम किसमें मेजर करते हैं, सेकेंड में मेजर करते हैं। ऐसा यूनिट की हम बात कर रहे हैं। ओके, तो ये हो गया मेरा मीटर पर सेकेंड, ये हो गया एस आई यूनिट किसका, तो speed का, speed का एस आई यूनिट निकल गया। ओके, तो हम यूनिट के भी बारे में जान लिए जो कि अपना बुक में दिया हुआ है, आप देखिए यहाँ पे है ना, हाँ, speed is equal to distance travel by time taken, और एस आई यूनिट क्या होगा इसका, metre per second. Also express, हम इसको, अ, मीटर पर मिनट और किलोमीटर पर आवर में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो ये जो अपना यूनिट है, हम्म, speed का, उसको हम, अ, एक्सप्रेस कर सकते हैं किसमें, मीटर पर मिनट में एक्सप्रेस कर सकते हैं। और हम अगर चाहें तो इसको हम, अ, किलोमीटर पर आवर में भी मेजर कर सकते हैं। ओके, तो ये हो गया हमारा यूनिट। हम इसको कन्वर्ट करेंगे, आगे सीखेंगे। देखिए एक क्वेश्चन अपना यहाँ पर है। ओके, इसको हम सॉल्व कर लेंगे, एग्जाम्पल है अपना। ओके, इसको हम सॉल्व कर लें। इसको सॉल्व करने से पहले थोड़ा और डिस्कस कर लें। आइए यहाँ पर हम देख पा रहे हैं ना, डिफरेंट ऑब्जेक्ट पे take different time times to cover the same distance. वही तो अभी बात कर रहे थे कि सेम डिस्टेंस को कवर करने के लिए अलग-अलग ऑब्जेक्ट अलग-अलग डिस्टेंस ले सकता है। सपोज कीजिए कि आपको, ओ, एक पॉइंट से, हाँ ना, एक सिटी से दूसरा सिटी में जाना है। ओके, ये हो गया सिटी आपका ए, ये सिटी आपका हो गया बी। आप यहाँ पे मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट ले सकते हैं, जैसे कार ले सकते हैं, आप बाइक का यूज़ कर सकते हैं, आप साइकिल का यूज़ कर सकते हैं। ओके, इसी तरह से आप बस का भी यूज़ कर सकते हैं और आप ट्रेन का भी यूज़ कर सकते हैं, कभी-कभी आप एरोप्लेन का भी यूज़ कर सकते हैं। तो क्या सभी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट से आपको सेम टाइम लगने वाला है? नहीं, आपका आंसर होगा नो। हाँ, अलग-अलग मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट से हमको यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में डिफरेंट टाइम इंटरवल लगेगा। जैसे आप एरोप्लेन, एरोप्लेन की बात करें तो आपको कम समय लगेगा, आने उसका speed ज़्यादा है। हाँ, आप साइकिल से जाएंगे तो आपको ज़्यादा समय लगेगा, क्यों? क्योंकि उसका आपका speed कम रहेगा। ओके, कार से जाएंगे तो थोड़ा और कम समय लगेगा आपको। तो इस तरह से यहाँ पे हमारे पास कहा गया ना, different object may take different time to cover same distance, we can we then call that object as the faster which takes the least time. जो कम समय ले रहा है that is the faster. Different objects may cover different distances in the same interval of time. Same interval of time में अलग-अलग ऑब्जेक्ट अलग-अलग डिस्टेंस ट्रेवल करता है। वही बात को फिर से दूसरे वर्ड में कहा गया। हाँ, we call all that object as the fastest which covers the maximum distance in the same given time. अब सेम टाइम इंटरवल में, same time interval, okay, same time interval में अगर कोई बॉडी, जो बॉडी मैक्सिमम डिस्टेंस को ट्रेवल कर लेगा, मैक्सिमम डिस्टेंस को ट्रेवल करेगा, वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा मेरा फास्टर। वो आपका फास्टर यानी कि फास्ट है, फास्ट मूव कर रहा है। जैसे एरोप्लेन की बात कर ले तो वो कम डिस्टेंस, कम समय लेगा, वही सेम डिस्टेंस को ट्रैवल करने में दूसरे मीन्स को हम बात करेंगे तो। ओके, अब the most convenient way to find out, uh, which of these two or more objects is moving faster is to compare the distances covered by them in unit time. Unit time means हो गया पर यूनिट टाइम, जिसके बारे में मैंने यहाँ पे बात किया कि speed का हम डेफिनेशन कैसे देंगे, तो distance travel per unit time. Okay, तो अब देखिए यहाँ पे हमको एग्जाम्पल्स के लिए लिया गया है कि car A and car B are moving at the same speed of 30 kilometre and 50 kilometre. Okay, respectively, we mean that the distances covered by car A and B in the same time, uh, that is 1 hour, is 30 kilometer and 50 kilometer. अगर ये speed कार ये आपका 30 का speed पे, कार बी आपका 50 के speed में है, तो निश्चित रूप से एक घंटे में ही आपका कार बी आपको 50 किलोमीटर ट्रैवल कर लेगा। Okay, respectively we can then say that car B is moving with higher speed as compare to car A. और वही हमने speed का यहाँ पे डेफिनेशन लिखा था कि कितना डिस्टेंस ट्रैवल करता है और कितना टाइम लेता है, उसके रेशियो को हम क्या कहेंगे, हाँ speed कहेंगे, जो कि हमने यहाँ पे डिफाइन किया। चलिए अब हम बात कर लें क्वेश्चन जो अपना दिया हुआ है एग्जाम्पल वन। तो एग्जाम्पल वन को मैं यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ। अब देखिए, suppose on an educational trip you have travelled a total distance of 440 kilometre. कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है हम लोगों ने? 440 kilometre. And your trip took 8 hours. कितना टाइम लिया जा रहा है? 8 hours. Okay, then your average speed. तो यहाँ पे speed का क्या फॉर्मूला हमने सीखा है? हमने सीखा है distance travel by time taking. तो हमारा speed अगर निकालना है एवरेज speed, ओके, तो एवरेज speed हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? डिस्टेंस क्या हमारा हमने ट्रैवल किया है और क्या हमारा टाइम लिया गया है। तो डिस्टेंस हम देख पा रहे हैं कि 440 किलोमीटर है और speed हम, टाइम हमको कितना लिया गया है? 8 आवर। ओके, तो हम इसको डिवाइड कर लें, तो जो डिवाइड करेंगे वो मेरा आंसर आएगा। तो ये देखिए 55, 55 किलोमीटर पर आवर, ये अपना हो गया आंसर डिस्टेंस ट्रैवल। ओके, अब यहाँ पे हम एवरेज speed की बात क्यों किए हैं, तो इसके बारे में समझ लें कि जब हम ट्रिप स्टार्ट किए हैं तो speed मेरा हो सकता है कि शुरुआत में फास्ट हो, फिर जैसे जैसे वहाँ भीड़ हो, रोड हो, तो वहाँ रोड पे अगर ज़्यादा ट्रैफिक हो तो वहाँ speed मेरा कम हो सकता है। ओके, तो अब हम एज ये एवरेज कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि कांस्टेंट तो speed नहीं हो पा रहा है, इस कारण से हम एवरेज speed को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो कोई व्यक्ति आपको पूछेगा कि क्या speed से आप आए, तो हम लोग एक, एक बताएंगे कि 55 या फिर 60 का जो speed था वो अपना speed, एक एवरेज speed ही के बारे में बात करेंगे। तो उसको डिस्क्राइब तो नहीं करेंगे कि पहले हम लोग 60 में आए, फिर बाद में लोग 70 में आ गए, फिर हम लोग 40 में आ गए, तो ऐसा तुम लोग उसको जवाब नहीं दे सकते। ओके, इसलिए हम एग्रीगेट बोलते, एक ही बार बोलते हैं कि मेरा क्या speed है ये। ये इसी तरह से जिस तरह से आपके क्लास में अगर फ्रेंड्स का आ, एज पूछा जाए कि Class 7 में जो बच्चे होते हैं उसका एवरेज एज क्या होता है, तो आप सभी को बोलेंगे नहीं एज तो वेरी करता है, तो एवरेज एज हम लोग बताएंगे कि जनरली जो एज है वो एक एग्रीगेट आप एवरेज कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ भी speed हम लोग एवरेज के बारे में बात की है। ओके, तो एवरेज speed का अपना क्या फॉर्मूला हो जाएगा वो आप देखिए। तो मेरा फॉर्मूला हो जाएगा एवरेज speed का, हाँ, total distance travel, total distance travel divide by total time taken. Okay, ये अपना हो गया एवरेज speed का फॉर्मूला। अब इसी के बेसिस पे हम कंपेयर कर लेते हैं, कंपैरिजन ऑफ speed.
कंपैरिजन ऑफ speed की बात करें तो अलग-अलग ऑब्जेक्ट के स्पीड्स को हम देखेंगे। ओके, तो speed of, uh, light in air, light का speed, हाँ सनलाइट की बात हो रही है, sunlight in air is three into ten to power eight metre per second. तो अब केवल एयर की बात की गई है, मैं आपको बता दूँ कि अगर वैक्यूम है मेरा, वैक्यूम मीन्स क्या होता है, जहाँ पे कुछ भी नहीं हो, इवन एयर भी नहीं हो, तो उसमें भी speed यही होता है three into ten to power eight metre per second. और लाइट की speed की अगर हम बात करें, हम्म, वाटर में, तो क्या होगा, जैसे एयर की तो बात की गई, लेकिन अगर वाटर की बात करते हैं तो क्या होगा। और फिर अगर हम इसका speed बात कर लें, हम्म, इसमें ग्लास में, तो क्या होगा, ये देखिए ग्लास, ओके, तो ग्लास मीन्स कांच, तो इसका क्या speed होगा। तो वाटर में बात करें तो two point two five into ten to the power eight metre per second, और ग्लास की बात करें तो two into ten to the power eight metre per second. तो आप देखिए ये सब क्या है ना, मीडियम है, ये क्या है अपना मीडियम। तो जब मीडियम चेंज हो रहा है, जैसे ग्लास, वाटर, वैक्यूम, एयर, तो speed लाइट का चेंज हो रहा है। ओके, तो speed जो है ना किसी भी ऑब्जेक्ट का वो डिपेंड करता है, आ, कि क्या मीडियम है। ओके, तो हम लोगों ने speed देखा किसका, लाइट का एयर में, और वाटर में भी देख लिए और ग्लास में भी देखिए। Speed ऑफ साउंड, साउंड की speed बात करें एयर में, तो एयर में 340 मीटर पर सेकेंड, मीन्स 1 सेकेंड में ये 340 मीटर ट्रैवल कर सकता है। कौन, साउंड, किसमें, एयर में। फिर अगर हम बात करें साउंड का speed सबसे ज़्यादा किसमें है, तो सॉलिड में। ओके, सॉलिड में साउंड का speed सबसे ज़्यादा होता है और वो है आपका एल्यूमिनियम। ओके, एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम में साउंड का speed सबसे ज़्यादा होता है और ये अप्रॉक्स होता है सिक्स, ये अप्रॉक्स में बात कर रहा हूँ, six, thousand, okay, six thousand, हाँ, सिक्स थाउजेंड मीटर पर सेकेंड, ये इसका speed होता है। किसमें, तो ये बात किया जाए मेरा, अ, साउंड का speed एल्यूमिनियम में सॉलिड में सबसे फास्ट होता है, ये हम लोग देख लिए। अब अगर एयर की ही बात की जाए तो एयर में ही अलग-अलग टेम्परेचर पे, हाँ, टेम्परेचर जैसे चेंज करेगा तो speed भी चेंज कर जाएगा। किसका speed चेंज कर जाएगा, साउंड का speed चेंज कर जाएगा। ओके, और इसके लिए फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। ये जो फॉर्मूला है अपना, ये speed ऑफ, अ, साउंड की बात हो रही है एयर में डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे, तो speed होगा 330 प्लस कितना टेम्परेचर है उसको हम 0.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे, plus 0.5 into T, T for temperature, क्या टेम्परेचर है आपका, तो जो टेम्परेचर है एटमॉस्फेयर का वो, वो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, हमको उसका रिजल्ट आ जाएगा। ओके, जैसे अगर हम 20 डिग्री सेल्सियस की बात करें, कितना डिग्री की बात करें, 20 डिग्री सेल्सियस की, तो speed क्या होगा, 330 प्लस 0.5 इंटू टेम्परेचर क्या था अपना, 20 डिग्री, किसका, एयर का, एयर का। तो यहाँ पे हम 20 पुट कर दिए, क्या हो गया, 330, 330 प्लस ये इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा 10 आ जाएगा। तो क्या हो गया देखिए, तो ये हो गया मेरा 340 मीटर पर सेकेंड। किसका speed, साउंड का speed. कितने डिग्री सेल्सियस पे, तो at 20 degree Celsius in air, in air. Okay, तो एयर में, एयर में जब speed हम निकाल रहे हैं साउंड का, तो ये फॉर्मूला हमको लर्न करने से हम टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये देखिए रूम टेम्परेचर कितना होता है, 20 डिग्री के आसपास होता है। तो 20 डिग्री के आसपास साउंड का speed क्या है जी, 340 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। चलिए अब हम अगले बात कर लें। आगे अपना है the speed of earth rotation is. तो speed of earth rotation क्या है, 440 metre per second at equator. Equator आप जानते हो इक्वेटर बीच में होता है, ओके, उस प्लेस पे अगर मेजर किया जाए अर्थ का रोटेशन का speed तो ये मिलेगा। और जैसे जैसे आप ची-, अ, डिफरेंट वहाँ से दूर हटते जाएंगे speed आपका कम होता जाएगा, ओके, चेंज हो जाएगा speed. तो speed of earth revolution, earth के रिवोल्यूशन का speed three hundred, uh, sorry, three thirty kilometre per second, okay, thirty kilometre per second, ये फिक्स है, चेंज नहीं हो रहा है। और speed of launching satellite, satellite को जो लॉन्च किया जाता है, है ना, कहाँ पे, ऑर्बिट में, ओके, ऑर्बिट में, या फिर जो उसका, आ, एक्सिस जिस पाथ पे वो रिवॉल्व करता है उसको हम लोग ऑर्बिट ही बोलते हैं, ओके। और उस ऑर्बिट में, अ, सैटेलाइट को लॉन्च करना है तो उसका लिए क्या speed होना चाहिए, 8 किलोमीटर पर सेकेंड। फिर फास्टेस्ट बर्ड, हाँ, ये 20 किलोमीटर पर आवर के speed से, अ, फ्लाई कर सकता है। कौन है मेरा, पेरेग्रीन फाल्कन। और फिर फास्टेस्ट एनिमल आपका चीता है 150 किलोमीटर पर आवर का speed से, ओके। तो इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पे एक टॉपिक ख़त्म कर लिया speed. I hope this video will helpful for you, so please like this video and share with others and do some comment, okay. और अगर मेरे चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। Thanks for watching, have a glorious day ahead, और फिर मिलेंगे हम अगले वीडियोज़ में।